Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नेशनल हाउसिंग बैंक, राष्ट्रीय आवास बैंक की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म को आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नोटिफिकेशन है इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं 18/10/2023 तक। इसमें फ्रेंड्स आपके देखिए फ्रेंड्स फ्रेश रिक्रूटमेंट भी है, साथ में आपके यहाँ पर फ्रेंड्स कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर वैकेंसीज भी हैं जिनके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस वैकेंसी से रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चेक करनी है ये आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर आपको देखने को मिल जाएगी। बात करेंगे यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ से आपको इसमें ऑनलाइन आवेदन करना है। सबसे पहले आप न्यू रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ पर एंटर करेंगे आपका फर्स्ट नेम। फर्स्ट नेम यहाँ पर एंटर करने के बाद आपका मिडिल या लास्ट नेम है तो आप उसकी एंट्री भी यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद आपको फ्रेंड्स आपका मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। मेल आईडी का फर्स्ट पार्ट और यहाँ से डोमेन सेलेक्ट कीजिए और फुल आपकी मेल आईडी विद डोमेन आपको यहाँ पर एंटर करना है। इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद आपको डाटा को सेव एंड नेक्स्ट करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस फॉर्म में जितनी भी जानकारी मैं फिल करूंगा ये सिर्फ सैंपल के तौर पर रहेगी, आपको आपकी एक्चुअल डाटा एंटर यहाँ पर करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। आपको यहाँ पर गाइडलाइन मिल जाती है। आपको यहाँ पर देखिए साइज दिया गया है 20 से 50 के बी फोटोग्राफ का, 10 से 20 के बी सिग्नेचर का, जो कि जेपीजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फोटो एंड साइन को आपको सेलेक्ट करना है और देखिए आपको ये फ्रेंड्स जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड करना है और फोटो साइन अपलोड होने के बाद आप इसे यहाँ पर कंफर्म करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है, किस कैटेगरी से आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। पीएच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। कोई सब टाइप ऑफ डिसेबिलिटी है तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, आपका राइटिंग हैंड अफेक्टेड है, आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए वो आप बता सकते हैं, नहीं तो आप सिंपली नो कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर स्पेसिफाइड डिसेबिलिटी अगर आपकी है तो आप यहाँ पर यस या नो करेंगे। इसके लिए आप नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस या नो करेंगे। इसके अलावा आपका रिलीजन क्या है वो आपको देना है। माइनॉरिटी कम्युनिटी मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यस कीजिए, नहीं तो आप नो करेंगे। नेशनलिटी सेलेक्ट कीजिए। सेंटर ऑफ एग्जाम आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाता है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद है आपका DOB means date of birth, और डेट, मंथ एंड ईयर ये आपको यहाँ पर देना होगा।
इसमें फ्रेंड जो आपके ईयर ऑफ बर्थ है ये आपके ऑटोमेटिक आएंगे जब आप अपनी कैटेगरी को सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जेंडर सेलेक्ट कीजिए, जुड़वा भाई बहन है तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैरिटल स्टेटस आपको देना है। इसके बाद है आपका यहाँ पर फादर नेम, फादर नेम आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद मदर नेम एंटर करेंगे। तो फ्रेंड्स जैसा मैंने वीडियो को स्टार्टिंग में कहा, जितनी भी जानकारी है ये सिर्फ सैंपल के तौर पर है, आपकी एक्चुअल डाटा आपको देनी होगी। मैं सिर्फ यहाँ पर सैंपल के तौर पर जानकारी को एंटर करूँगा। इसके बाद आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस जो भी है वो आप मेंशन कर सकते हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, स्टेट कौन सा है, पिन कोड क्या है, ये आपको देना होगा। अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस और आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेमस पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। चॉइस ऑफ जीएसटी आपको यहाँ पर लेनी होगी और इसके बाद आपको वैलिडेट करना होगा। वैलिडेट का फायदा क्या है कि अगर आपने कोई भी एरर किया होगा या कोई भी ऑप्शन ब्लैंक छोड़ा होगा तो आपको एरर शो करेगा। अगर कोई भी एरर नहीं आता है तो आप सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद आता है फ्रेंड्स आपकी क्वालिफिकेशन सेक्शन। सबसे पहले है डिग्री, आपकी इनमें से कौन सी डिग्री है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है डेट ऑफ पासिंग, तो डेट ऑफ बर्थ आपकी, डेट ऑफ पासिंग जो भी आपकी है जब आपने इसको पास किया है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है वो आपको देना है और क्लास ऑफ ग्रेड क्या है वो आपको देना होगा। इसके अलावा पीजी डिग्री या मास्टर डिग्री है आपकी, इनमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डेट ऑफ पासिंग क्या है, परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है, या फ्रेंड्स इसके अलावा पीजी डिप्लोमा है या कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास है, आप उसकी जानकारी एंटर कर सकते हैं। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को ध्यान से जरूर पढ़ें और उसके बाद ही अप्लाई करें। इसके अलावा कंप्यूटर पर नॉलेज है या नहीं है वर्किंग करने की, और आपको कौन सी नॉलेज है या आपके पास कौन सा सर्टिफिकेट है वो आप जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर आप फ्रेंड्स प्रेजेंटली वर्किंग करते हैं, मतलब आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और आपके प्रेजेंटली वर्किंग की जानकारी आप दे सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स अगर मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन या कंपनीज में आपको काम करने का अगर एक्सपीरियंस है तो आप ऐड मोर कर सकते हैं रो को। अगर फ्रेंड्स आप प्रेजेंटली वर्किंग नहीं करते हैं पर आपके पास पहले से कोई एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं और आपके एक्सपीरियंस की जानकारी आप प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी ऑर्गेनाइजेशन का नाम, आपकी पोस्ट का नाम, कब से कब तक आपने काम किया, उस पोस्ट पर आप क्या काम करते थे, क्यों आपने उस काम को छोड़ा, ये सब जानकारी देनी होगी। नहीं है एक्सपीरियंस और रिक्वायर्ड भी नहीं है तो आप नो कर सकते हैं। लैंग्वेज कौन कौन सी जानते हैं आप, लिखना पढ़ना बोलना, कम से कम एक लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, बाकी आप मल्टीपल लैंग्वेज एंटर कर सकते हैं रीड, राइट और स्पीक पर, और उसके बाद यहाँ से डाटा को वैलिडेट आप कर लेंगे। वेरीफाइड होने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है और उसके बाद आपके सामने आएगा आपका प्रीव्यू सेक्शन। तो फ्रेंड्स प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से पढ़ लें, ध्यान से चेक कर लें। अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है किसी भी ऑप्शन में तो आप उसे सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप I agree करेंगे, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। बस ये ध्यान रखिएगा, यहाँ से ओके करने के बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। इसके बाद friends next option document upload का है, तो सबसे पहले लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको यहाँ पर अपलोड करना है और ये जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड होगा।
हैंड रिटन डिक्लेरेशन फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपलोड करना है। मैंने सिर्फ सैंपल के तौर पर अपलोड किया है। आपका जो एक्चुअल आपका जो यहाँ पर नाम है वो आप यहाँ पर लिखेंगे और सेम आपको ये आपको डाटा लिखनी होगी। अगर आप नोटिफिकेशन में से चेक करना चाहें तो पेज नंबर 9 पर आपको देखिए यहाँ पर मिल जाता है, जो आपको हैंड रिटन डिक्लेरेशन में आपकी सेल्फ की हैंड राइटिंग में आपको लिखना होगा। इसको फ्रेंड्स लिखने के बाद आपकी सेल्फ हैंड राइटिंग में आपको ये अपलोड करना है। इसके बाद है क्वालिफिकेशन। अब इसके लिए देखिए ग्रेजुएशन की, पीजी की, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन की, आपकी लास्ट ईयर मार्कशीट और डिग्री सर्टिफिकेट जो भी मैंडेटरी है उस पोस्ट के लिए, उन सभी का आपको एक कंबाइंड पीडीएफ बनाना है, वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए स्कैनिंग जो डॉक्यूमेंट्स आप करेंगे उसका आपको यहाँ पर डिटेल मिल जाता है, साइज मिल जाता है आपके डॉक्यूमेंट्स के अपलोड करने का, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ब्राउज पर क्लिक करना है और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर उसे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद आपको मिलता है यहाँ पर प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को यहाँ पर फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने जो लास्ट ऑप्शन आता है ये आता है आपके पेमेंट गेटवे का। तो पेमेंट करने के लिए आपको इस कैप्चा कोड को फिल करना है, यहाँ से डाटा को सबमिट करना है और उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि आपका जो बिल डेस्क है वो ओपन होगा। बिल डेस्क ओपन एक बार जब आपका हो जाता है तो आप किसी भी माध्यम से credit card, debit card, net banking, कोई भी ऑप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं और अपने पेमेंट को कंफर्म कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्म होने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स इसका जो होम पेज है वो ओपन हो जाएगा। होम पेज ओपन होने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर लॉगिन सेक्शन मिलता है। तो आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर जो आपको ये सिक्योरिटी, जो आपका पासवर्ड आपको मिला होगा वो डालने के बाद और सिक्योरिटी कोड डालने के बाद आप सबमिट करेंगे और उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो सेव करके अपने पास रख लेंगे फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की NHB नेशनल हाउसिंग बैंक का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब अवश्य जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.